इस चूरन की रोजाना एक चुटकी लेने से चर्बी टीजी से कटेगी इसे बनाने के लिए पहले चीज़ हमें लेनी है अलसी के बीच अलसी हमारे बेट की चर्बी काटने के लिए बहुत फायदे मन्द है क्योंकि इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड और फाइबर भर पूर मातरा में होते हैं सबसे पहले हम अलसी को 3-4 मिनट तक अच्छे से कर्म करेंगे फिर इसे ठंडा होने दे और क्राइंट करके चूर्ण बना ले इसके साथ हमें दो और चीज़ें लेनी है जिसमें से पहला है जीरा और दूसरा अच्वाइन आप एक खाली कटोरी में 3 चम्मच अलसी का पाउडर डाले दो चम्मच जीरा मिला है और दो ही चम्मच अच्वाइन डाल दे इन सभी को मिक्स करके ग्राइंट करेंगे और हमारा चूरन तयार हो गया है इस चूरन का इस्तेमाल आपको एक गिलास कुनगुने पानी के साथ करना है सुबह नाश्टा करने से आधा घंटा पहले आप एक चम्मच चूरन इस कुनगुने पानी में मिला कर ले रोजाना एक चम्मच लेने से आपको अपने पेट की घटती हुई चर्वी का एहसास होने लगेगा और 10 दिन में आपके पेट की चर्वी 2-4 किलो तक घटेगी ऐसे ही वीडियो के लिए वजन नहीं कट रहा तो इस चूरन की रोजाना एक चुटकी लेने से चर्वी तेजी से घटेगी इसे बनाने के लिए पहली चीज हमें लेनी है अलसी के बीच अलसी हमारे पेट की चर्वी काटने के लिए बहुत फायदे मंद है क्योंकि इसमें ओमेगा 3 फैटी एसे और फाइबर भर पूर मातरा में होते हैं सबसे पहले हम अलसी को 3-4 मिनट तक अच्छे से कर्म करेंगे पर इसे ठंडा होने दे और ग्राइंड करके चूर्ण बना ले इसके साथ हमें दो और चीज़ें लेनी है जिसमें से पहला है जीरा और दूसरा अजवाइन आप एक खाली कटोरी में तीन चम्मच अलसी का पाउडर डालें दो चम्मच सीरा मिला है और दो ही चम्मच अजवाइन डाल दे इन सबी को मिक्स करके क्राइंड करेंगे और हमारा चूरन तयार हो गया है इस चूरन का इस्तेमाल आपको एक गिलास कुनगुने पानी के साथ करना है सुबह नाश्टा करने से आधा गंटा पहले आप एक चम्मच चूरन इस गुनगुने पानी में मिला कर ले रोजाना एक चमच लेने से आपको अपने बेट की घटती हुई चर्बी का एहसास होने लगेगा और दस दिन में आपके बेट की चर्बी दो से चार किलो तक घटेगी ऐसे ही वीडियो के लिए हमें फॉट